नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। जो HPSSC का प्रीवियस पेपर है, इसका आज हम GEOGRAPHY का सेक्शन जो है वो डिस्कस करेंगे। काफ़ी टाइम से आप लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि हम सेक्शन वाइज क्यों डिस्कस नहीं करते, तो आज हम सेक्शन वाइज जो है, आज से हम सेक्शन वाइज डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे और सेक्शन वाइज जो है एक अलग प्लेलिस्ट बनाई जाए बनाई जाएगी जिसमें सेक्शन वाइज वीडियो जो है वो डाली जाएंगी। इस तरह की सीरीज़ हमने junior office assistant post code 817 के टाइम में जो था वो स्टार्ट की थी और डेफिनेटली वहाँ से बहुत सारे लोगों को हेल्प मिली थी। तो आज हम GEOGRAPHY के सेक्शन से जो है वो स्टार्ट करेंगे। इसी तरह के अलग अलग सेक्शन जो है हम आगे भी डिस्कस करेंगे। अभी आप क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, GEOGRAPHY का क्वेश्चन है, बोलते हैं which river does not flow through Pakistan. बोलते हैं इनमें से कौन सी नदी ऐसी है जो पाकिस्तान से नहीं बहती है। तो ऑप्शन डी जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, इनमें से कोई भी नहीं। इनमें से कोई भी ऐसी नदी नहीं है जो पाकिस्तान से होकर नहीं बहती हो। ये सारी की सारी नदियाँ जो हैं वो पाकिस्तान में जाकर बहती हैं। अब पहले तो इन नदियों के बारे में जानिए बेसिक बेसिक। ये जो झेलम हो गया, चेनाब हो गया, रावी हो गया, ये किसकी सहायक नदियां हैं? ये इंडस की सहायक नदियां हैं। और इंडस नदी जो है आपको पता है कि इंडस नदी जो है वो पाकिस्तान में भी बहती है। इंडस वाटर ट्रेटी भी जो है हमने पाकिस्तान के साथ जो है वो साइन कर रखी है। 1960 में जो था ये ट्रेटी हुई थी। अगर हम बात करें झेलम नदी की, झेलम नदी कहाँ से निकलती है? झेलम नदी जो है वो वेरीनाग से निकलती है। वेरीनाग आपने ध्यान रखना है, वेरीनाग से झेलम नदी निकलती है। और ये जो चेनाब नदी है ये कहाँ से निकलती है? तो आप सभी को पता होगा कि चेनाब नदी जो है वो बारालाचा दर्रे के समीप कहीं से निकलती है। उसी तरह रावी नदी ऑप्शन में दिया गया है, तो रावी नदी जो है वो कहाँ से निकलती है? रावी नदी जो है वो बड़ा भंगाल के समीप कहीं से निकलती है। तो ये आप इन तीनों नदियों के बारे में ध्यान रखिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट था झेलम, जो आपको शायद नहीं ध्यान रहा हो या फिर रिवाइज करके आपको ध्यान आ गया होगा। अब मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि इंडस की ये तीनों चलकर सहायक नदियाँ बनती हैं। तो इंडस नदी कहाँ से निकलती है, जो जिसको हम सिंधु नदी के नाम से जानते हैं। इंडस नदी जो है वो तिब्बत के समीप जो है वो कहीं से निकलती है, खासकर मानसरोवर झील के समीप जो है ये निकलती है। तो ये आप ध्यान रखिए इंडस नदी के बारे में। इंडस नदी टोटल कितना किलोमीटर बहती है? टोटल ये बहती है 3180 किलोमीटर। 3180 किलोमीटर ये टोटल बहती है। और इंडिया में कितना बहती है? इंडिया में ये 709 किलोमीटर जो है वो बहती है इंडस नदी। तो ये आपने इंडस नदी के बारे में भी बेसिक चीज़ें याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, बोलते हैं Dhupgarh is the highest point of the Dhupgarh peak. आपने सुना होगा धूपगढ़ पीक जो है वो हाईएस्ट पीक है किसका? तो धूपगढ़ के बारे में अगर आप बात करेंगे कि धूपगढ़ की इनमें से जो है वो किसकी हाईएस्ट पीक है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option B Satpura. Satpura range की जो हाईएस्ट पीक है उसका नाम है धूपगढ़। अब इस तरह की और भी रेंजेस हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए या फिर जो रेंजेस अभी तक एग्जाम में पूछी जा चुकी हैं। एक तो आपको क्या पता चला, धूपगढ़ के बारे में पता चला, और ये पड़ती कहाँ पर है, कौन से स्टेट में जो है ये पड़ती है, तो ये मध्य प्रदेश में जो है ये पड़ती है। पहला तो आपको ये क्वेश्चन भी एक यहाँ से पता चला। इसी तरह आप अरावली का ध्यान रखिए कि अरावली की हाईएस्ट पीक कौन सी है। अरावली की जो अरावली रेंजेस हैं इनकी हाईएस्ट पीक है गुरु शिखर पीक, और ये राजस्थान में जो है वो मुख्य रूप से पड़ती है। ये भी आपको पता चल गया।
और ये जो विंध्या यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया है, ये कहाँ पर पड़ता है विंध्या? तो ये आपने ध्यान रखना है कि विंध्या पीक जो है इस ये पड़ता है मुख्य रूप से आपका गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, इन सभी को ये थोड़ा थोड़ा टच करता है, यहाँ तक ये फैला हुआ है। और विंध्या पीक की जो हाईएस्ट पीक है उसको आप गुडविल पीक कह सकते हैं। गुडविल पीक जो है इसकी हाईएस्ट पीक मानी जाती है। तो ये विंध्यास के बारे में भी आपको पता चल गया। तो ये तीन के तीन ऑप्शन क्लियर हो गए, कम से कम पाँच छः क्वेश्चन आपने यहाँ से क्लियर कर ले। हमारी जो एक वीडियो होती है वहाँ से हम कम से कम जो है वो सौ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। और एक दिन ये किसी ने कमेंट करके मुझे बताया था। अगला क्वेश्चन देखिए, नाइन क्वेश्चन है, बोलते हैं the western disturbances originate over the, बोलते हैं कि पश्चिमी विक्षोभ जो है वो उत्पन्न होते हैं, कहाँ से ये उत्पन्न होते हैं पश्चिमी विक्षोभ? तो ये मेडिटेरियन सी से जो है वो उत्पन्न होते हैं। ऑप्शन ए मेडिटेरियन सी सही आंसर है। मेडिटेरियन सी के बारे में एक क्वेश्चन बहुत बार exam में पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा गया है कि मेडिटेरियन सी और अटलांटिक ओशन को कौन सी स्ट्रेट जो है वो अलग करती है। तो मेडिटेरियन सी और अटलांटिक ओशन को जो स्ट्रेट अलग करती है या फिर ज्वाइन करती है आप कह लीजिए, इस, इसको करती है जिब्राल्टर स्ट्रेट। जिब्राल्टर स्ट्रेट जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रेट है। इसको ध्यान रखिए कि जिब्राल्टर स्ट्रेट मेडिटेरियन सी और अटलांटिक ओशन इन दोनों को ज्वाइन करती है और ये मुख्य रूप से स्पेन और अफ्रीका में जो है वो पड़ती हैं, ये जो आपकी जिब्राल्टर स्ट्रेट है। और इंडियन ओशन ऑप्शन में दिया गया है, तो इंडियन ओशन के बारे में क्या क्वेश्चन exam में पूछा जाता है, इसके बारे में एक बार exam में क्वेश्चन पूछा गया था कि बे ऑफ बंगाल और इंडियन ओशन को जो है वो कौन सी स्टेट जो है वो अलग करती है। तो बे ऑफ बंगाल और इंडियन ओशन इन दोनों को जो स्टेट अलग करती है उसका नाम है पाक स्ट्रेट। पाक स्ट्रेट जो है इन दोनों को अलग करती है, ये आपने ध्यान रखना है। और अराबियन सी भी ऑप्शन में दिया गया है, तो अराबियन सी के बारे में क्या क्वेश्चन exam में पूछा जाता है, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेड सी और अराबियन सी को जो है वो कौन सी स्टेट आपस में ज्वाइन करती है। रेड सी और अराबियन सी को जो स्टेट आपस में ज्वाइन करती है वो है बब अल मंदेब स्ट्रेट जो है ये रेड सी और अराबियन सी को जो है वो आपस में ज्वाइन करती है। तो ये आपने ध्यान रखना है स्ट्रेट्स के बारे में जो अलग अलग वाटर बॉडीज को ज्वाइन करती है। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, which is also known as Sahyadri range. तो इनमें से जो है वो सह्याद्री पर्वतमाला के नाम से किसे जाना जाता है। तो सह्याद्री पर्वतमाला के नाम से इनमें से जो है वो कौन जाना जाती है, कौन सी पहाड़ी जानी जाती है आप कह सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वेस्टर्न घाट। वेस्टर्न घाट को जो है वो सह्याद्री रेंज के नाम से भी जाना जाता है। अब ये जो वेस्टर्न घाट है, वेस्टर्न घाट के बारे में आप क्या ध्यान रखेंगे, इसके बारे में ध्यान रखिए कि वेस्टर्न घाट कहाँ पर पड़ता है, तो ये केरला में पड़ता है। और इसकी जो हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है, वो है अन्नामुडी पीक। अन्नामुडी पीक जो है इसकी हाईएस्ट पीक है। ये क्वेश्चन आपको यहाँ से पता चल गया। अब वेस्टर्न घाट जो है वो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में भी जो है वो शामिल किया जा चुका है। तो वेस्टर्न घी वेस्टर्न घाट्स को जो था वो 2012 में जो था वो मुख्य इसमें शामिल किया गया था यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में, ये आपने ध्यान रखना है। अब मैंने बताया आपको वेस्टर्न घाट जो केरला की है वो उसकी हाईएस्ट पीक अनामुडी है। वैसे वेस्टर्न घाट कर्नाटका, महाराष्ट्र, केरला, तमिलनाडु इन सभी स्टेट्स को जो है वो थोड़ा थोड़ा टच करती है।
ये आपने ध्यान रखना है। और 2012 में इसे यूनेस्को की लिस्ट में शामिल किया गया था। अच्छा, अजंता की गुफाएं आपने सुना है, अजंता की गुफाएं कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। इनको भी यूनेस्को की लिस्ट में शामिल किया जा चुका है, परंतु कब किया गया था ये आप जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए कि कब किया गया था अजंता की गुफाओं को यूनेस्को की लिस्ट में शामिल। अगला क्वेश्चन देखिए, इलेवन नंबर क्वेश्चन है, बोलते हैं truck farming is associated with. Truck farming जो है वो किस चीज़ से संबंधित है? ट्रक फार्मिंग जो है वो वेजिटेबल से संबंधित है, आपका सब्जियों से संबंधित है ये ट्रक फार्मिंग। अब देखो ये जो ट्रक फार्मिंग का कॉन्सेप्ट है ना, ये है क्या एक्चुअली में, थोड़ा सा आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। ये ट्रक फार्मिंग है, हो सकता है कई बार मेंस के एग्जाम में आपसे पूछ ले जाए दो नंबर का कि ट्रक फार्मिंग के ऊपर में लिखिए। ट्रक फार्मिंग में जो है वो फलों और सब्जियों की खेती की जाती है, परंतु ये खेती जो है वो की जाती है बहुत बड़े स्केल पर और की जाती है बाजार से काफ़ी दूर। अब जब बाजार से दूर खेती की जाती है तो उसमें जब उसको बाजार तक ले जाना होता है तो उसमें परिवहन की आवश्यकता पड़ती है, ट्रांसपोर्टेशन की आवश्यकता पड़ती है। और इसी इसी टर्म को जो है वो एक नाम दे दिया गया, उसको कहा गया ट्रक फार्मिंग। और ये ट्रक फार्मिंग जो है वो मुख्य रूप से यूएसए जैसे स्टेट्स में जो है ये वर्ड यूज़ किया जाता है, ट्रक फार्मिंग वर्ड। ये आपने ध्यान रखना है ट्रक फार्मिंग के बारे में। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं the state in South India with a thermal station of Tuticorin is. तो तूतीकोरिन के जो तापीय केंद्र वाला दक्षिण भारत का राज्य है वो कौन सा है? जो थर्मल स्टेशन है टूटीकोरिन, ये कौन सा साउथ इंडियन स्टेट है, इसका आपको पता होना चाहिए, ये तमिलनाडु आपका स्टेट है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। ये जो आपका टूटीकोरिन थर्मल स्टेशन है इसके बारे में थोड़ा सा आप इस तरह से ध्यान रखिए कि इसकी अलग अलग यूनिट्स जो हैं वो बनाई गई हैं। पांच यूनिट्स इसकी मुख्य रूप से बनाई गई हैं और इसकी पहली यूनिट जो था वो कमीशन की गई थी 1979 में। उसके बाद दूसरी यूनिट इसकी 1980 में आई, तीसरी यूनिट इसकी 1982 में आई, चौथी यूनिट इसकी 1992 में आई और पांचवें नंबर की यूनिट इसकी 1991 में आ गई थी। अब इसके बारे में कहा जाता है कि इसकी जो पांच यूनिट्स हैं इनकी जो है वो कैपेसिटी भी अलग अलग है। इनकी 210 कैपेसिटी है, ये जो पांच यूनिट्स हैं हर एक की 210 है। अगर 210 को आप पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल कैपेसिटी इसकी कितनी बनती है, 1050 मेगावाट जो है वो टोटल कैपेसिटी इस टूटीकोरिन थर्मल स्टेशन की बनती है। अच्छा, क्या तमिलनाडु में कोई और भी थर्मल स्टेशन है? तो आपका आंसर होगा जी हाँ, तमिलनाडु में और भी थर्मल स्टेशन है। इनमें एक तो इन्नौर थर्मल पावर स्टेशन आता है, एक आपका नेवेली थर्मल पावर स्टेशन आता है, एक आपका मेट्टूर थर्मल पावर स्टेशन आता है, एक आपका ये तूतीकोरिन थर्मल पावर स्टेशन आता है, एक आपका I N D Bharat thermal station आता है। तो ये अलग अलग थर्मल पावर स्टेशन है तमिलनाडु में। जो इम्पोर्टेंट है एक तो तूतीकोरिन है, एक आपने ध्यान रखना है कि इन्नौर थर्मल पावर स्टेशन भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो ये आप ध्यान रखिएगा यहाँ से। और भी ऐसे थर्मल पावर स्टेशन है जैसे कि दुर्गापुर थर्मल पावर स्टेशन जो कि वेस्ट बंगाल में स्थित है, इसके बारे में एग्जाम में पूछा जाता है। इसके अलावा भिलाई थर्मल पावर स्टेशन जो कि छत्तीसगढ़ में है उसके बारे में पूछा जाता है। कोरबा थर्मल पावर स्टेशन इसके बारे में एग्जाम में पूछा जाता है, ये भी छत्तीसगढ़ में स्थित है।
अमरावती थर्मल पावर स्टेशन है, ये महाराष्ट्र में स्थित है, इसके बारे में exam में पूछा जाता है। चंद्रापुर थर्मल पावर स्टेशन है, ये महाराष्ट्र में ही स्थित है, इसके बारे में बहुत बार पूछा गया है। तो ये basic basic thermal power station भी ध्यान रखने हैं थोड़े से। अगला क्वेश्चन देखिए थर्टीन नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर क्या बोलते हैं, which is the most urbanised community in India. बोलते हैं भारत की सर्वाधिक शहरी समुदाय कौन सा है, भारत का जो सबसे सर्वाधिक शहरी समुदाय है वो कौन सा है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो है वो ऑप्शन सी सही आंसर होगा, पारसी। ये जो है वो इंडिया का मोस्ट अर्बनाइज्ड कम्युनिटी जो है वो मानी जाती है, ये आपने ध्यान रखना है। अब यहाँ से मैं थोड़ा सा आपको HIMACHAL GK के साथ जो है वो लिंक करता हूँ। हिमाचल प्रदेश जीके में एक बार exam में क्वेश्चन पूछा गया था, लास्ट टू लास्ट ईयर पूछा गया था, वो नायब तहसीलदार के मेंस के exam में क्वेश्चन पूछा गया था। उस टाइम मेंस का exam एमसीक्यू बेस्ड हुआ करता था। तो क्वेश्चन पूछा गया था कि हिमाचल प्रदेश का ऐसा कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर सबसे अधिक सिख पॉपुलेशन है। सबसे अधिक सिख पॉपुलेशन जो हिमाचल प्रदेश के किसी डिस्ट्रिक्ट में है तो वो है ऊना डिस्ट्रिक्ट में, अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस, और ये है 26,009, छब्बीस हज़ार नौ जो है ये सिख पॉपुलेशन है ऊना की एज पर 2011 सेंसस, ये आपने ध्यान रखना है। तो इस तरह से पॉपुलेशन के बारे में एक क्वेश्चन जो मुझे याद आया वो मैंने आपको बता दिया, हो सकता है फिर से किसी आने वाले exam में आपसे पूछा जाए। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं the programme of community development was launched on. सामुदायिक विकास का ये जो कार्यक्रम था इसका प्रारंभ कब किया गया था। ये क्वेश्चन भी तीन चार बार exam में रिपीट करके पूछा गया। बोलते हैं कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम जो था वो कब लॉन्च किया गया था, ये 2 अक्टूबर 1952 को लॉन्च किया गया था। क्वेश्चन नंबर 14 का जो है वो ऑप्शन ए सही आंसर होगा। अब 2 अक्टूबर 1952 को ये कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम लॉन्च किया गया। 2 अक्टूबर जो है वैसे भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2 अक्टूबर को जो है वो एक तो गांधी जयंती होती है, 2 अक्टूबर को जो है वो international day of non violence भी होता है। ये आपने ध्यान रखना है कि अहिंसा दिवस कब होता है, इंटरनेशनल अहिंसा दिवस ये होता है 2 अक्टूबर को, और 2 अक्टूबर 1952 को कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम जो था वो लॉन्च किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं Sargasso sea is located in. तो ये जो सारगासा सागर है ये कहाँ पर स्थित है, ये क्वेश्चन दो बार exam में पूछा गया अभी तक। सारगासा सी कहाँ पर स्थित है, ये सी जो है वो स्थित है नॉर्थ अटलांटिक ओशियन में, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अब सारगासा सी जो है वो नॉर्थ अटलांटिक ओशियन में स्थित है। पहले तो आप जानिए कि हम जो है वो स्ट्रेट के बारे में बात कर रहे थे, तो एक स्ट्रेट ऐसी है जो नॉर्थ सी को अटलांटिक ओशियन से जो है वो ज्वाइन करती है। नॉर्थ सी को जो अटलांटिक ओशियन से स्ट्रेट ज्वाइन करती है वो है डोवर स्ट्रेट। एक तो आपने डोवर स्ट्रेट याद रखना है, और दूसरा आप याद रखिए कि मुख्य रूप से कौन कौन से सी जो हैं वो पड़ते हैं। तो साउथ चाइना सी आपने सुना होगा, मेडिटेरियन सी हो सुना होगा, कैरेबियन सी आपने सुना होगा, बेरिंग सी आपने सुना होगा। तो ये सीज के नाम हैं, समुद्रों के नाम हैं, सागरों के नाम हैं, इनको भी आप याद रख लीजिए। अगला है 134 क्वेश्चन, बोलते हैं which is capital of Japan. तो जापान की कैपिटल पूछी गई है।
जापान की जो कैपिटल है वो है टोक्यो। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अब जापान की कैपिटल टोक्यो है। पहले आप एक क्वेश्चन यहाँ से याद रखिए, टोक्यो में क्या हुआ है? टोक्यो में जो है वो 2020 के जो ओलंपिक हुए हैं वो जो है वो टोक्यो में हुए हैं। टोक्यो के ओलंपिक्स आपने ध्यान रखने हैं 2020 के कि टोक्यो में हुए हैं। ये क्वेश्चन डेफिनेटली एग्जाम में पूछा जाएगा कि 2020 के ओलंपिक्स कहाँ पर हुए थे। 2020 के ओलंपिक इनको कहा जाता है, असल में ये हुए 2021 में थे, ठीक है, कोविड के कारण डिले हुआ था, परंतु हुए टोक्यो में थे। अब टोक्यो की करेंसी क्या है? तो जापान की जो ऑफिशियल करेंसी है वो है येन। येन आपने ध्यान रखना है, येन जो है वो जापान की ऑफिशियल करेंसी है। अच्छा, ये तो पता चला। अब बीजिंग ऑप्शन में दिया गया है, बीजिंग जो है वो कहाँ की, कहाँ की कैपिटल है? तो बीजिंग जो है वो चाइना की कैपिटल है। क्योटो ऑप्शन में दिया गया है, तो क्योटो जो है कैपिटल तो कहीं की भी नहीं है, परंतु ये क्योटो सिटी कहाँ पर पड़ती है? क्योटो सिटी जो है वो जापान में पड़ती है, ये आपने ध्यान रखना है। और यहाँ पर नागासाकी दिया गया है, तो नागासाकी कहाँ पर पड़ता है? नागासाकी भी जापान में ही पड़ता है, ये आपको पता होना चाहिए। आगे बोलते हैं which is the fastest growing tree. तो सबसे तेज़ी से बढ़ने वाला वृक्ष जो है वो है यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। ये पेड़ जो है वो सबसे जल्दी जो है वो ग्रो करता है। और आपको पता है कि वीडियो के लास्ट में हम दो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन भी जो है वो डिस्कस करते हैं। तो आज हम दो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे और जनवरी महीने के दो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। उससे पहले देखिए, अगर आपने अभी तक भी हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया है तो अपना टेलीग्राम ओपन कीजिए, वहाँ से सर्च कीजिए at the rate all exam thirty one, आपको हमारा टेलीग्राम चैनल जो है वो मिल जाएगा। ठीक है, तो ये आपने ध्यान रखना है। अब दो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन आपने ध्यान रखना है कि नए चेयरमैन बनाए गए और सीईओ भी बनाए गए रेलवे बोर्ड के। तो रेलवे बोर्ड के जो नए चेयरमैन और सीईओ बनाए गए उनका नाम है विनय कुमार त्रिपाठी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जनवरी 2022 का। विनय कुमार त्रिपाठी का नाम आपने ध्यान रखना है, ये नए चेयरमैन और सीईओ बनाए गए। और दूसरा क्वेश्चन है कि women Asia cup hockey title जो था वो जो 2022 में हुआ, ये जो women Asia cup hockey title था ये किसके द्वारा जीता गया? ये जापान के द्वारा जो था वो जीता गया। पता होना चाहिए आपको कि women Asia cup hockey title 2022 किसने जीता था? जापान ने जीता था। और दूसरा क्वेश्चन जो हमने रेलवे बोर्ड के बारे में इंडिया का पढ़ा वो भी आप ध्यान रखिए। आज की इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.